हेलो दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्णा। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो है कि हम, मैं लेके आई हूँ कि हमें yugal sarkar की सेवा कैसे करनी चाहिए और yugal sarkar की सेवा करने के नियम क्या है। तो जो भी हरि भक्त yugal sarkar की सेवा करना चाहते हैं या फिर हमारे yugal sarkar की सेवा लेना चाहते हैं और उनको नियम के बारे में नहीं पता, वो ये वीडियो देख के नियम के बारे में जान सकते हैं। तो और जो भक्त ऑलरेडी लड्डू जी की सेवा कर रहे हैं, वो भी सोच रहे हैं कि हमें अपने yugal sarkar की सेवा करनी है, तो हम yugal sarkar सेवा करने के क्या नियम है, तो वही सब मैं विशेष बातें इस वीडियो में आपको आपके साथ चर्चा करने जा रही हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर आप yugal sarkar की सेवा करना चाहते हैं तो पहले एक रीज़न ज़रूर बताऊंगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि देखा देखी में yugal sarkar की सेवा या लड्डू जी की सेवा करनी स्टार्ट कर देते हैं कि ये लड्डू गोपाल जी बहुत सुंदर लग रहे हैं तो मैं भी अपने घर लेके आऊँ, तो मैं उनकी सेवा करना चाह चाहती हूँ। तो देखिए, ऐसी सेवा मत कीजिए कि देखा देखी सेवा मत कीजिएगा, क्योंकि देखा देखी में सेवा में क्या होता है कि तुम दो दिन तो खुशी खुशी उनकी सेवा करोगे, तीसरे दिन उनकी सेवा नहीं कर पाओगे। तो उससे अच्छा ये है कि आप ऐसी सेवा मत कीजिएगा। और दूसरी बात ये है कि प्रभु की सेवा हमेशा निस्वार्थ मन से ही होती है, किसी भी अपने स्वार्थ और निजी सुख के लिए प्रभु की सेवा नहीं होती है। प्रभु की सेवा अपने मन में एक शुद्ध भाव से ही होती है कि अगर आप ये सोच के प्रभु की सेवा करेंगे कि मैं मेरे मुझे बंगला मिल जाए, धन दौलत मिल जाए, पैसा मिल जाए, गाड़ी मिल जाए, तो ये इस भाव से देखिए प्रभु की सेवा नहीं होती है। अगर आप प्रभु की सेवा इस भाव से कर भी लेंगे, हो सकता है कि प्रभु आपको दे भी दें ये सब चीज़ें, पर उसमें आपका जो सेवा भाव है, उसमें जो आपका प्रेम है, जो भाव है, वो कम होता चला जाएगा। तो इसलिए प्रभु की जब भी आप सेवा करें तो निस्वार्थ मन से ही प्रभु की सेवा करें। देखिए, अब प्रभु तो अंतर्यामी है, उनको सब पता है कि हमारे लिए क्या सही है क्या नहीं सही है, तो वो जो भी हमारे लिए सही होगा वो हमें ज़रूर देंगे और हमारे कर्मों के अकॉर्डिंग हमें जो मिलना होगा वो हमें मिल ही जाएगा। देखिए, जैसे हम अपने बच्चे से प्रेम करते हैं तो कभी हम अपने बच्चे से ये मन में इच्छा तो नहीं रखते ना कि ये हमें ये अब ये हमें गाड़ी दे या बगला दे या हमें ये अब कुछ भी दे। तो वैसे ही हम अपने प्रभु से भी वैसा ही भाव रख के सेवा करते हैं कि प्रभु जो भी करेंगे हमारे लिए अच्छा ही करेंगे। तो उनसे कुछ भी ऐसे मतलब अपना अपनी इच्छा उन पे थोपने की वो मत कीजिएगा कि प्रभु आप मुझे धन दौलत दिए, निस्वार्थ मन से ही उनकी सेवा कीजिएगा।
और yugal sarkar और हमारी राधा रानी की जो सेवा करने के नियम हैं, वो ये है कि सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हमें अपने मंदिर को तो साफ़ रखना ही रखना है, तो उसके साथ साथ अपने घर को भी साफ़ सुथरा रखना है। तो ये तो हो गया हमारा पहला नियम जो भी है। और दूसरा ये है कि जब भी हम स्नान आदि करके हम अच्छे से स्वच्छ हो जाएं, तो सबसे पहले अपनी तुलसी माता के साथ जाके उनको जल अर्पित करें। जल अर्पित करने के बाद उनकी जो रज है अपने मस्तक पर धारण ज़रूर करें, क्योंकि बोलते हैं ना कि जो हमारी तुलसी जी की रज है उसको जब हम अपने मस्तक पर धारण करते हैं, जो हम वृंदावन में पूरे तीर्थों के दर्शन करते हैं, वो हमें तुलसी माता की रज को मस्तक पर अर्पण करने पर, तिलक लगाने पे वो ही हमें फल प्राप्त होता है। उसके बाद अपने राधा रानी yugal sarkar के कमरे में जाइएगा, जो जहाँ पे भी आप उनका मंदिर आपने विराजमान किया होगा, तो सबसे पहले जा तो तीन बार ताली बजाकर और या फिर घंटी बजाकर उनको उठाइएगा कि अब हम आपके मंदिर में, आपके रूम में प्रवेश करने जा रहे हैं। उनको एक बार इशारा ज़रूर दीजिएगा जिससे वो उठ जाए। फिर घंटी बजा के तीन बार आप अपने मंदिर में प्रवेश कीजिएगा और फिर उनका पर्दा हटाइएगा। पर्दा हटाने के बाद आप उनको बोलिएगा, हे मेरी राधा रानी, हे मेरे प्रभु, उठ जाइए, और उनको तीन बार जल का छींटा ज़रूर दीजिएगा। जल का छींटा आप चाहे तो फूल से भी दे सकते हैं, तो चाहे फिर आप अपने हाथ से भी छींटा मार के उनको उठा सकते हैं। उसके बाद उनको उठाने के बाद आप थोड़ा सा मंदिर की साफ़ सफाई करके उनको विराजमान कर दीजिएगा और फिर आप उनको उनके लिए तिलक अर्पण कीजिएगा और उनके आरती वगैरह जो भी है नियम वो भी कर सकते हैं। देखिए, अगर आपकी yugal sarkar छोटे हैं, अगर आपके yugal sarkar छोटे हैं, मतलब आठ इंच के हैं तकरीबन हाथ जितने, तो आप उनको डेली स्नान और वस्त्र वगैरह चेंज करके पहना सकते हैं। और अगर आपके विग्रह थोड़े बड़े हैं, तकरीबन बारह इंच से बड़े हैं और पत्थर के हैं, तो आप उनको डेली स्नान वगैरह नहीं करवा सकते, तो आप उनके मानसिक रूप से ही सेवा करके उनका श्रृंगार में मतलब गंगा जल का छींटा मार के उनको हल्का सा ब्रश से साफ़ कर दीजिए और आप उनको वैसे ही आरती कर सकते हैं। और दूसरा कारण ये भी है कि अगर आप जब अपने yugal sarkar की सेवा करने जा रहे हैं, उनकी सेवा लेने जा रहे हैं, तो सबसे पहले आप कुछ दिन चित्रपट से मतलब फ़ोटो से उनकी सेवा करनी स्टार्ट कीजिएगा। कि फ़ोटो से सेवा करने का मतलब ये होता है कि आप कुछ दिन उनको उनकी सेवा करने के लिए सक्षम हो जाते हैं, उनकी सेवा करने के लिए आप रेडी हो जाते हैं। उसके बाद आप अपने विग्रह से सेवा करनी स्टार्ट कर, कर सकते हैं।
और देखिए, हमारी राधा रानी को श्रृंगार बहुत पसंद है तो सब प्रथम जो भी है हमारी राधा रानी को सोलह श्रृंगार करना बहुत ज़रूरी है कि कभी भी उनको बिना सोलह श्रृंगार किए हम नहीं रख सकते हैं। तो सोलह श्रृंगार करके ही हमेशा उनको अपने मंदिर में और अपने उनको घर में विराजमान करना चाहिए। तो दूसरा नियम तो ये है। तीसरा, और जब भी आप तीसरा नियम ये है कि हम अपने yugal sarkar को जो भी भोग लगाएँगे, वो आप नियम ले सकते हो कि आप दो बार सुबह और शाम का भोग लगाओगे या तीन बार भोग लगाओगे, वो आप नियम ले सकते हैं। जब भी आप pran pratishtha करवाओगे तब आप नियम लेके ये चलोगे। तो और जैसे लड्डू जी को तो अन्न का भोग लगता ही लगता है, तो आप साथ में ये भी निर्धारित कर सकते हैं कि हमें yugal sarkar को फल का भोग ही लगाना है या फिर अन्न का भोग लगाना है, दो टाइम भोग लगाना है, वो आपके भाव के अकॉर्डिंग है, वो आप दो टाइम या एक टाइम का नियम लेके चल सकते हैं। साथ में आप अपनी राधा रानी को ये भी नियम लेके चल सकते हैं कि बीच में आप दोपहर में उनको शयन करवाएँगे या फिर रात को ही शयन कराएँगे। तो देखिए, रात को जब शयन करवाना होता है तो शाम के टाइम कुछ लोग पट बंद कर देते हैं, जैसे मंदिरों में पट बंद हो जाते हैं कि दोपहर बारह बजे से पाँच बजे तक पट बंद रहते हैं, उसके बाद पट खुल जाते हैं। तो वैसे आप नियम लेके भी चल सकते हैं। तो पाँच बजे के बाद अपना राधा रानी अपने yugal sarkar के बाद तीन बार ताली बजा के उनको शाम को उठा दीजिएगा और फिर अपनी शाम की आरती के लिए तैयार तैयारी कर लीजिएगा। फिर शाम की आरती के करने के बाद आप ये उनको रात का भोग लगा दीजिएगा। रात का भोग जो भी आप देना चाहते हैं वैसा भोग दे सकते हैं। और रात के भोग के बाद आप उनको जब भी भोग लगाएँ, आप उनके सामने देखिए भोग रख दीजिएगा और उनको मानसिक रूप से उनको भोग को अर्पण कीजिएगा। और भोग अर्पण करने के बाद आप एक बार पर्दा ज़रूर लगाइएगा और फिर पर्दा हटाने हटाने से पहले दो बार या तीन बार अपने हाथ की ताली बजाकर उनसे भोग उठाने की प्रार्थना कीजिएगा। प्रभु अब मैं आपके पास से थाली या भोग उठा रहा हूँ। और फिर वो भोग आप अपने पूरे मतलब भोजन में मिक्स करके आप पूरे परिवार को दे सकते हैं। और जब अब आती है जब शयन करने की नियम कि आप अपने प्रभु को कैसे सुलाएँगे। देखिए, अगर आपके मंदिर में इतनी जगह है कि आप उनको पूरे अच्छे से विराजमान करके सुला सकते हैं। देखिए, अगर पत्थर के विग्रह है तो आप उनको उठा के या बिठा के सुला नहीं सकते, वो एक ही जगह पे विराजमान रहेंगे। तो आप एक मानसिक भाव से ही उनका एक अलग से बस बिस्तरा लगा दीजिए कि आप प्रभु आप यहाँ पे शयन कर लीजिए, आप विश्राम कर लीजिए। अब ये आप उनसे भाव करके उनको बोल के आप उनको सुला सकते हैं।
और अगर आपके जगह नहीं है तो सिर्फ आप खड़े होके अपने प्रभु के सामने हाथ जोड़ के मन ही मन उनसे भाव करके बोल सकते हैं, प्रभु अब आप शयन कर लीजिए, आप विश्राम कर लीजिए। तो आप पट अपने पर्दे बंद करके उनको सुला दीजिए। देखिए ये तो है हमारी yugal sarkar राधा रानी के छोटे से नियम, ज़्यादा कुछ नहीं है, छोटा सा ही नियम है, ठीक है। तो लड्डू गोपाल जी की देखो सेवा जो होती है, हम उनको कहीं पे भी अपने घर में कहीं पे भी बिठा सकते हैं, उनको उठा सकते हैं। सिर्फ yugal sarkar एक ही जगह विराजमान हो जाते हैं, जिनको हम अपनी जगह पे उठा नहीं सकते हैं, वो एक ही जगह पे बैठे रहते हैं। इसलिए थोड़ा सा घर की जो साफ़ सफाई हमें बहुत रखनी पड़ती है और अपनी राधा रानी के लिए भी। और देखिए इसमें एक चीज़ और है, हमारे कृष्ण कन्हैया जी को, अपने बांके बिहारी जी को तुलसी ज़रूर अर्पण होती है और तुलसी जो है उनके चरणों में अर्पण की जाती है। बिना तुलसी मतलब उनको दिए हमारी पूजा स्वीकार नहीं होती, ना ही कोई भोग स्वीकार होता है। और जो हमारी राधा रानी है उनको हम तुलसी देते हैं, पर उनके चरणों में हम तुलसी अर्पण नहीं करते हैं, उनके हाथ में अर्पण करते हैं और इस भाव से अर्पण करते हैं कि हे राधा रानी, ये तुलसी मैं आप दल आपको दे रही हूँ, तुलसी का पत्ता, तो आप हम अपने मैं अब मेरे श्याम सुंदर को, अपने श्याम सुंदर को ये तुलसी दे दीजिए। क्योंकि जो राधा रानी अपने हाथ में जो भी चीज़ लेते हैं, कन्हैया उनको स्वीकार जरूर करते हैं। तो आप उन राधा रानी को उनके हाथ में तुलसी दीजिएगा, उनके चरणों में तुलसी, क्योंकि राधा रानी तुलसी चरणों में तुलसी नहीं लेती है, तुलसी सिर्फ हाथ में लेती है, जो भी वो अपने अपने कन्हैया को, अपने श्याम सुंदर को देते हैं। तो ये तु, बिना तुलसी के ना तो देखो हमारे yugal sarkar भोग अर्पण का स्वीकार करते हैं, तो ना ही सेवा मतलब हमारी पूजा स्वीकार। तुलसी के बिना हर काम उनका अधूरा है, तो तुलसी जरूर उनको अर्पण कीजिएगा। और yugal sarkar जब भी आप सेवा करें तो उनके साथ एक गैया जरूर रखिएगा। गैया एक भी आप रख सकते हैं, दो भी रख सकते हैं। और साथ में और कुछ भी मोर पंख, मोर हो गए, कुछ तोता हो गया उनके साथ, क्योंकि कन्हैया जी को हमारे गैया से बहुत प्यार था जी, जानवरों से बहुत प्यार था, तो उनके पास थोड़े से ये भी बहुत रखिएगा। और गैया रखने का थोड़ा सा ये भी कारण होता है कि मान लो किस समय आप उनकी सेवा नहीं कर पा रहे हो, तो आप ये बोल सकते हो मानसिक भाव से कि हे गैया माता, आज मैं उनको भोग नहीं लगा पा रही हूँ, तो आप अपना गाय का अपना दूध अब मेरे कन्हैया को ज़रूर दीजिएगा, जिससे वो भूखे ना रह सके। तो इस भाव से आप उनके पास एक गैया भी ज़रूर रखिएगा। और देखिए कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है कि अपने yugal sarkar को ला लाने से पहले पूछते हैं कि उनकी pran pratishtha कितनी ज़रूरी है और कितनी नहीं। तो मेरे भाव के अकॉर्डिंग या मेरा मानना ये है कि उनकी pran pratishtha करानी ज़रूरी होती है। पर देखिए कुछ ये भी होता है कि जैसे हम प्रभु की सेवा करने स्टार्ट कर देते हैं तो उनमें अपने आप ही उनकी pran pratishtha हो जाती है। पर फिर भी हम अगर पंडितों के अकॉर्डिंग थोड़ा सा चलते हैं तो वो ये बोलते हैं कि अगर हम 12 इंची से थोड़े बड़े विग्रह लेके आते हैं तो उनकी pran pratishtha करानी बहुत ज़रूरी होती है। तो आप उनकी pran pratishtha कराए बिना उनको आ, सेवा मत स्टार्ट कीजिएगा। अगर फिर भी आपने सेवा स्टार्ट कर दी, आपको नहीं पता था, तो देखिए जब हम अपने किसी प्रभु की मूर्ति की पूजा करनी स्टार्ट कर देते हैं तो उनमें अपने आप ही pran pratishtha मतलब उनमें अपने आप ही जान आ जाती है। और जो pran pratishtha होती है, देखिए आप किसी अच्छे पंडित से, किसी अच्छे पुजारी से ही कराइएगा, क्योंकि pran pratishtha एक ऐसी होती है कि हमारे प्रभु में वो जान डालते हैं कि प्रभु आप आ जाइए, इस मूर्ति में विराजमान हो जाइए, आपकी से आप मेरी सेवा को स्वीकार कीजिए, अब मैं आपकी सेवा करना चाहती हूँ या चाहता हूँ। तो इस भाव से हम अपनी pran pratishtha करवाते हैं अपने yugal sarkar की। और pran pratishtha में भी देखिए दो प्रकार की pran pratishtha होती है, एक होती है चल प्रतिष्ठा और एक होती है अचल प्रतिष्ठा। जो चल प्रतिष्ठा होती है वो ऐसी होती है कि हम उनको अपने कहीं पे भी मतलब विराजमान कर सकते हैं। अचल प्रतिष्ठा जो कि मंदिरों में होती है वो प्रतिष्ठा होती है। तो हम अपने घरों में जो प्रतिष्ठा कराते हैं वो चल प्रतिष्ठा कराते हैं, जो सिर्फ एक दिन में ही की जाती है। कुछ लोग अब अगर आपको पता है कि आपको अपना घर चेंज नहीं करना, कहीं भी शिफ्टिंग नहीं करनी है, कहीं भी आपका ट्रांसफ़र वगैरह नहीं हो सकता, तो आप अचल प्रतिष्ठा करवा सकते हैं। पर मेरे हिसाब से चल प्रति चल प्रतिष्ठा ही होनी चाहिए, क्योंकि कई बार समय का पता नहीं होता कि हमारा ट्रांसफ़र हो जाता है, या फिर हमें एक सिटी से दूसरी सिटी जाना, या फिर नया घर ही चेंज करना पड़ता है, या फिर हमें अपने मंदिर ही चेंज करना पड़ता है कि साफ़ सफाई करने के लिए या कुछ भी महत्व, जैसे कि दिवाली की हम साफ़ सफाइयाँ करते हैं तो हमें अपने विग्रह उठाना पड़ता है। तो इसलिए चल प्रतिष्ठा ही करवानी चाहिए, जिससे जो हमारे पंडित होंगे, जो सिद्ध पंडित होते हैं, वो बता देते हैं हमें कौन सी pran pratishtha करानी चाहिए, और वो प्रतिष्ठा हमारी एक दिन में हो जाती है। क्योंकि देखिए अब जो सिद्ध पंडित होगा वो हमें घरों में जो अचल प्रतिष्ठा की अनुमति भी नहीं देते, क्योंकि उसका दोष भी लगता है। ज़्यादा मुझे डिटेल में नहीं पता, मैं ज़्यादा इस चीज़ को डिटेल में नहीं लेके जाऊंगी। तो यही बोलूँगी कि आप जब भी अपने yugal sarkar विग्रह लेके आएँ तो अपने प्रभु की, अपने yugal sarkar की pran pratishtha ज़रूर कराइएगा। और देखिए साथ में मैं ये भी बोलना चाहूँगी कि yugal sarkar की सेवा देखिए, जो मैंने स्टार्टिंग में भी ये चीज़ बात बोली थी, अब फिर एंड में भी ये बात बोलने जा रही हूँ कि देखा देखी किसी भी प्रभु की, किसी भी भगवान की या हम लड्डू गोपाल जी की देखा देखी सेवा नहीं होती है तो प्लीज़ आप देखा देखी सेवा मत कीजिएगा कि कई लोग होते हैं ना कि देख लेते हैं कि उसका विग्रह ऐसा है तो मैं भी अपने घर लेके आऊँ या कुछ भी, या लड्डू गोपाल जी ऐसे हैं मैं भी लड्डू गोपाल जी की सेवा। उससे पहले अगर आप फिर भी सेवा करना चाहते हैं तो पहले प्लीज़ आप एक मानसिक भाव से और एक चित्तपट से सेवा ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैंने भी देखो पहले अपने yugal sarkar की मैंने चितपट से ही सेवा की थी। उसके बाद जब मुझे लगा कि मैं इनकी सेवा कर सकती हूँ तभी मैंने ये सेवा करनी स्टार्ट की, अपने घर में अपने विग्रह को लेके आई हूँ। तो आप भी पहले चितपट से ही सेवा कीजिए। देखिए प्रभु तो भाव के भूखे होते हैं और जब प्रभु की कृपा होती है तभी हमारे घर में yugal sarkar, हमारी राधा रानी अब खुद आ जाती है। अगर हमारे भाव इतने सच्चे हैं वो उसी घर में प्रभु जाते हैं जिनको उनकी सेवा लेनी होती है। और मैं यही बोलना चाहूँगी, देखो मैंने भी बहुत उनसे आग्रह किया था, बहुत मैंने उनसे हाथ जोड़ के विनती की थी शायद कि एक रीज़न ये भी था कि मैं अपने yugal sarkar की सेवा करनी चाहती थी, मैं पर ये बोलती थी कि नहीं मैं yugal sarkar की सेवा करूँगी जब मेरा लड़का थोड़ा बड़ा हो जाएगा या उसकी शादी हो जाएगी तब मैं अपने yugal sarkar की सेवा करूँगी, क्योंकि मेरे मन में ये था कि मैं उनकी सेवा नहीं कर पाऊँगी। पर कुछ ऐसा मतलब ये कह लो कि लीला प्रभु ने की कि मैं उनके बिना रह ही नहीं पा रही थी। कुछ टाइम ऐसा हो रहा था कि आए दिन बस मुझे वो ही नज़र आ रहे थे, तो मन में भाव में ऐसा मेरा दिल बिल्कुल आ, मन भर जा रहा था कि प्रभु बस आप आ जाइए। हर बात पे, हर किसी सोते उठते बैठते बस मन में यही आ रहा था मैं अपने yugal sarkar को, अपने कन्हैया को, अपनी राधा रानी को अपने पास कैसे लेके आऊँ। तो जब भी मैं उनकी सेवा करती थी, जब भी मैं कोई भी बात होती है बस उनको बोलती प्रभु अब आपके बिना नहीं रहा जा रहा, आप आ जाओ, प्रभु आपके बिना नहीं रहा जा रहा, आप मेरे पास आ जाओ। तो देखिए शायद प्रभु ने मेरी बहुत जल्दी मेरी प्रार्थना सुन ली और वो मेरे पास आ भी गए और उन्होंने मेरी सेवा स्वीकार भी की। तो मैं सिर्फ उन भक्तों को ये ज़रूर बोलना चाहती हूँ, अगर आपका भाव सच्चा है, आपके भाव में वो करुणा है, तो आप प्लीज़ प्रभु की सेवा पहले चितपट से कीजिए। जब आप उनके योग्य हो जाए तब आप अपना विग्रह लेके आइए और उनकी सेवा करनी स्टार्ट कीजिएगा। और देखिए जब आपका भाव बढ़ जाएगा ना, आपको खुद ही एहसास होगा कि आप उनके बिना ही नहीं रह, जैसे हम अपने बच्चे के बिना, अपने सगे संबंधियों के बिना नहीं रह पाते, आप उनके बिना खुद ही नहीं रह पाएंगे। उनकी मौजूदगी ऐसा एहसास कराएगी कि वो ना हो के भी आपको ये लगेगा कि वो मेरे पास बैठे हैं। तो जब वो आ जाएंगे तब तो आपको एहसास हो ही जाएगा कि वो आपके पास आ चुके हैं। तो पहले आप अपना चितपट से सेवा करके अपना भाव को, उस एहसास को, उस फीलिंग को ज़रूर फील कीजिएगा कि जब तक वो आते नहीं, एक तड़प के, वो तड़प आपको एहसास कराएगी कि वो क्या चीज़ है। क्योंकि बिना तड़प के, बिना उसके प्रभु को जब वो पाने की फीलिंग होती है ना, वो शायद आनंद मैं आपको शब्दों में नहीं बयान कर पा रही हूँ, तो शब्दों में शायद नहीं बोल पाऊँगी। तो प्लीज़ अगर मैं आपको बोलूँ कि हाँ, प्रभु भाव के भूखे होते हैं, प्रभु प्रेम के भूखे होते हैं, बिना किसी भाव और प्रेम के प्रभु कोई भी पूजा स्वीकार नहीं करते। तो आप उनकी पूजा करना चाहते हैं तो भाव बहुत ज़रूरी है। देखा देखी सेवा मत कीजिएगा कि देखा देखी सेवा वो आप दो दिन तो कर लोगे, तीन तीसरे दिन आप उनकी सेवा नहीं कर सकते, क्योंकि जब हम yugal sarkar की सेवा का नियम लेते हैं तो हमें कुछ भी हो जाए उनकी सेवा करनी ही पड़ती है, चाहे फिर दुख हो चाहे सुख हो, तो चाहे कोई भी कहते ना कुछ भी हो जाए तब हमें उनकी सेवा करनी ही करनी पड़ती है। तो अब हम उनकी सेवा छोड़ नहीं सकते हैं। तो अगर आप बीच में वो सेवा छोड़ते हो, देखो हमें तो कष्ट होगा नहीं होगा वो मुझे नहीं पता, पर हमारे प्रभु को बहुत कष्ट होगा, क्योंकि वो उनको लगेगा मेरे भक्त ने पहले मुझे बुला लिया अब मेरी सेवा नहीं कर रहे, तो वो उनको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए जब भी आप अपने घर में yugal sarkar की सेवा लेना चाहें, सेवा नियम लें, तो सबसे पहले चितपट से सेवा कीजिए। एक महीना, दो महीना, तीन महीना, एक साल भर, जब आपको लगे तब आप अपने घर में अपने प्रभु को विराजमान कीजिए और लेके आइए और उनकी pran pratishtha कराई कराइए और फिर धीरे धीरे नियम बढ़ाते हुए उनकी सेवा का आनंद लेते जाइएगा। तो ये थी मेरे yugal sarkar के बारे में कुछ विशेष थोड़ी सी छोटी सी जानकारी। आशा है आप सबको अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरी और अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। मेरी राधा रानी का सुंदर सुंदर श्रृंगार भी आप देखते रहिएगा और मेरे yugal sarkar का भी। और इसी के साथ ये वीडियो को मैं समाप्त करती हूँ। राधे राधे, हरे कृष्णा।